हेलो एवरीवन, जैसा कि टाइटल पढ़ के आप लोगों को पता चल ही गया कि आज मैं आप लोगों के साथ कौन सा वीडियो शेयर करने वाली हूँ। हाँ जी, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ चलती कार में मैंने makeup कैसे क्रिएट किया। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए। थोड़ा सा अलग करने की मैंने कोशिश की हुई है। वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर लाइक कर दे। सो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यूज किया है मेरे makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए Makeup Revolution का एक्वा प्राइमर बेस वाटर, और इसे यूज करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। कार की स्पीड काफ़ी हाई है, आप देख ही सकते हो। सो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा था मेरे लिए। लिप को मॉइस्चराइज करने के लिए मैंने निविया का लिप बाम यूज किया हुआ है। फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पर फेसेस का सेकेंड स्किन फाउंडेशन यूज कर रही हूँ क्योंकि ये आसानी से ब्लेंड हो जाता है। कार इतनी ज़्यादा तेज़ है ना कि बॉटल ओपन ही नहीं हो रही, आप देख ही सकते हो। मैं बार बार चेक कर रही हूँ और मेरा कैमरा भी बार बार गिर जा रहा था। अभी आप देखिए कैमरा गिर जा रहा था, बार बार उठा के रखना पड़ रहा था। सो ये देखो गिर गया। <laughs> आप लोग सोच रहे होंगे कि कार इतनी तेज़ क्यों है, तो गाइज आज ही मेरे यहाँ प्रोग्राम है और मौसम इतना ज़्यादा ख़राब हो गया। थोड़ी देर के लिए बारिश बंद हुई तो दीप ने कहा चलो मैं थोड़ा स्पीड में चला लेता हूँ। मेरा फाउंडेशन आसानी से ब्लेंड हो जाए, थोड़ा भी ड्राई पैचेज ना आए, इसके लिए मैंने मेरे ब्रश पे यूज किया है वही प्राइमर वाटर। इससे काफ़ी फ्लॉलेस लुक मिलता है। और हाँ, उतनी भी तेज़ नहीं थी, आप लोग मत टेंशन लीजिएगा, 80-90 के अंदर ही थी कार की स्पीड, बट मेरे लिए उतना ही काफ़ी है। हमेशा दीप 70 to 80 ही चलाते हैं, बट आज 80 प्लस चले गए थे तो थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी। बट क्या करें, प्रोग्राम भी आज ही है। कल तो इतना ज़्यादा लखनऊ में मौसम ख़राब था ना, मतलब आंधी तूफान सब कुछ था, तो हम लोग निकले नहीं। और बैंक का तो आपको पता ही है कि छुट्टी मिलती नहीं है। और ये आइडिया भी दीप ने ही दिया कार में makeup करने का। हम लोग यहाँ से इतनी जल्दी निकल गए थे कि मुझे makeup करने का टाइम ही नहीं मिला उतनी सुबह। सो कार में बैठे बैठे जब मैं makeup, मैंने कहा चलो मैं यहीं पर कर लेती हूँ, तो दीप ने कहा रिकॉर्ड कर लो, एक फन चैलेंजिंग वीडियो भी हो जाएगा और सबसे बोल दीजिएगा कि जो भी इस वीडियो को करे आपको टैग करे इंस्टा पे। सो मैंने कहा ठीक है, तो उन्हीं का आइडिया है ये। आई प्राइमर के लिए मैं यही फाउंडेशन यूज करूँ, फेसेस का सेकंड स्किन फाउंडेशन, क्योंकि ये काफ़ी नेचुरल लुक देता है, ग्लोई लुक देता है और लाइट वेट है। तो अगर आप लोग किसी लाइट वेट फाउंडेशन की तलाश में है जिसे लगाने के बाद बिल्कुल भी पता ना चले, तो बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए Faces Canada second skin foundation. Link मैंने प्रोवाइड कर दी है, लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। पूरे makeup को सेट करने के लिए मैंने यूज किया कलर बार कम्पैक्ट, और ये काफ़ी अच्छा कम्पैक्ट है। पूरे फेस एंड नेक को मैं अच्छे से सेट कर ले रही हूँ। अगर कोई इस चैलेंजिंग वीडियो को करता है तो मुझे इंस्टा पे टैग करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरा इंस्टा हैंडल है Priya Deep, तो आप लोग मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। 3-4 दिन से मैं वहाँ पर एक्टिव हूँ, तो अगर किसी को कुछ पूछना हो तो वहाँ पर आप मुझे DM कर सकते हो, या फिर आप मैंने जो पोस्ट शेयर की हुई है वहाँ पर कमेंट कर सकते हो, मैं वहाँ पर रिप्लाई कर दूँगी। सो चलो देखते हैं कि कौन कौन इस वीडियो को करता है और मुझे टैग करता है।
शेडो के लिए मैंने Makeup Revolution का आई शेडो पैलेट यूज़ किया है, क्योंकि Makeup Revolution के जितने भी आई शेडो पैलेट है ना सभी माइंड ब्लोइंग होते हैं, मेरे फेवरेट होते हैं Makeup Revolution के आई शेडो एंड हाईलाइटर। तो मेरे पास ज़्यादातर ना Makeup Revolution के आई शेडो एंड हाईलाइटर होते हैं। तो यहाँ से मैंने एक लाइट पिंक शेड पिक किया हुआ है, अपनी क्रीज पे लगा रही हूँ, ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का सा लगा के इसे मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ। और कहीं कहीं गाड़ी की स्पीड धीमी हो जाती है तो थोड़ा सा मुझे सुकून मिल जाता है कि हाँ इस टाइम अच्छा होगा। जब मैं ये makeup कर रही थी ना तो इतना ज़्यादा डर लग रहा था कि ओ my God, मैं भी घर चल रही हूँ, मेरे पास फेस वॉश वगैरह भी नहीं है, अगर मैं भूतनी बन जाऊँगी कार में makeup करते करते तो क्या होगा। बट <laughs> ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि मैं बचा बचा के कर, ये देखो, देख रहे हो आप कैसे चल रही है कार, ये देखो, मतलब <laughs> सच में बड़ी हंसी आ रही है। और आप लोग बोल रहे हो दी आपके ब्लॉग लगातार क्यों नहीं आ रहे हैं, तो यार यहाँ पर नेटवर्क नहीं है। मेरे makeup वीडियोज़ जो होते हैं कम लेंथ के होते हैं, तो इसे मैं सुबह से लगाती हूँ तब जाके रात में पोस्ट होता है, तो मैं सेकेंड डे जो है उसे अपलोड करती हूँ। ब्लॉग तो मेरा थोड़ा सा लंबा होता है इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, बट आज मैं कोशिश करूँगी कि आज मेरा ब्लॉग आए और आज वाला ब्लॉग काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप लोगों को काफ़ी पसंद आने वाला है। सो देखना बिल्कुल भी ना भूलें। स्टेप आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि मैं बात करने में बिजी हो जा रही हूँ तो स्टेप मैं नहीं बता पा रही हूँ कि किसके बाद क्या यूज़ किया, तो आप लोग देख लीजिए स्टेप। आईलिड को हाईलाइट करने के लिए मैंने यहाँ से पिंकी सिमरी सेट पिक किया हुआ है। अपनी फिंगर की हेल्प से ही मैं मेरी आईलिड पे प्रेस कर रही हूँ, बाद में एक ब्रश की हेल्प से आसानी से ब्लेंड कर लूँगी, ईजिली ब्लेंड हो जाएगा। तो इससे हमें काफ़ी प्यारा नेचुरल लुक मिल जाएगा। आपको ये लुक कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। बाबू पीछे मस्ती कर रहा है, आप लोग टेंशन मत लीजिए क्योंकि सारे डोर लॉक है और पीछे वो इसलिए खड़ा है क्योंकि आगे नहीं आ रहा था, बोला मम्मा आज मैं यहीं रहूँगा। तो मैं उसे देख भी रही हूँ, बीच बीच में मैं कैमरा बंद करके उसको देख लेती हूँ और डोर लॉक है तो कोई टेंशन लेने की बात ही नहीं। सबसे मुश्किल टास्क आईलाइनर लगाना, तो मैंने यहाँ पर मुसीबत को कम करने के लिए, मुश्किल को कम करने के लिए यूज़ किया है स्केच आईलाइनर, जो कि है पैक ब्रांड का, और ये वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है, सो इसलिए मैंने इसे यूज़ किया है। अगर मैं इस आईलाइनर की जगह लिक्विड आईलाइनर या फिर जेल आईलाइनर लेके आई होती ना तो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता लाइनर ड्रॉ करना। और स्केच आईलाइनर तो बिगनर भी यूज़ कर सकते हैं, इससे आप ना एक अच्छा सा शेप दे सकते हो। देख रहे हो आपकी कार कितनी ज़्यादा शेक कर रही है, यहाँ पर दीप ने स्पीड भी हाई कर दिया, आप देख सकते हो, क्योंकि मैं घर जल्दी पहुँचना था, बट 90 प्लस नहीं थी, 90 के अंदर ही थी कार की स्पीड। लेकिन उतनी ही जब बारिश का मौसम हो और काफ़ी ज़्यादा आंधी तूफान हो तो उतनी ही स्पीड काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। सो यही है कि मैं थोड़ा सा दीप से बोल भी रही हूँ कि प्लीज़ थोड़ा स्लो ड्राइव करो, तो बोल रहे अभी दीदी के यहाँ चलना है, 4 बजे घर पे प्रोग्राम है, हम लोगों को यहीं 1-1:30 बज गए हैं, तो यही सारी बातें हो रही हैं। तो मैंने कहा चलो ठीक है चलाओ, आपको जैसा चलाना है। थोड़ा सा मेरा आईलाइनर मतलब ठीक से नहीं लगा, जैसा मैं विंग बनाती हूँ ना वैसा नहीं लगा, तो मैंने क्या किया कि पहले हल्का हल्का सा लाइन फिल कर लिया, इसके बाद आप देख सकते हो कि इसी लाइनर, इसके आईलाइनर की ब्रश से मैंने विंग भी ड्रॉ कर ली, जो कि काफ़ी अच्छे से बन भी गई।
अब बारी आती है मस्कारा की। मस्कारा लगाने से तो हम वैसे भी डरते हैं क्योंकि कभी कभी मस्कारा का जो बॉन्ड होता है वो हमारी आंखों में चुभ जाता है। और चलती कार में मस्कारा लगाना, वो भी जब रास्ते अनजान हो, मतलब पता ना हो कि कब उबड़ खाबड़ रास्ता आ जाएगा <laughs> तब मस्कारा लगाना काफ़ी ज़्यादा मुसीबत भरा हो सकता है। बट मैंने कोशिश करी कि मेरी आंखों में न चुभे और अच्छे से लग गया, इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया था मिलानी का ट्रिफेक्टा लेस मस्कारा। और ये मस्कारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसका बॉन्ड आप देख सकते हो, इसका एप्लीकेटर काफ़ी ज़्यादा पतला है और इससे इस पर फुल कंट्रोल होता है। इससे हमारी जो लेसेस होती है ना वो एक दूसरे में चिपकती नहीं है, सेपरेट कर देता है लेस मस्कारा। तो अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है गाइस ये मस्कारा मिलानी का। मिलानी के वैसे भी जितने प्रोडक्ट होते हैं उनके बारे में बताने की कोई ज़रूरत होती ही नहीं है, क्योंकि सभी को पता है कि मिलानी ब्रांड एक ऐसा ब्रांड है जो अधिकतर लोग लाइक करते ही करते हैं। सो बस मैं इसे लगा ले रही हूँ। आप लोग मेरा रिएक्शन देख के सोच रहे होंगे कि दी ऐसा क्या सोच रही हैं। तो मैं यहाँ पर सोच रही थी कि मैं ब्रो पाउडर यूज़ करूँ या फिर आईब्रो पेंसिल। तो मेरे माइंड में आया कि नहीं यार, ब्रो पाउडर हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, चलो मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ करूँ लैक्मे करीना कपूर खान का ब्रो डिफाइनर, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अभी मेरे साथ यहाँ पर एक देखो क्या होता है, अभी आप देखो मेरा ये देखो, आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या हो गया। तो क्या हुआ ना कि हम लोग जब जा रहे थे तो रास्ते में काफ़ी ज़्यादा पानी था, तो पानी इधर भी साइड उधर भी साइड, दोनों साइड का पानी एक का एक ना कार के ऊपर जैसे नहीं आता है, तो खूब तेज़ से आवाज़ आई। तो हम दोनों तीनों डर गए कि क्या हुआ क्या हुआ। तो जब देखे बाद में थोड़ी दूर गए तो पानी था, लेकिन पहले लगा ना कि कार में आग लग गई, क्योंकि हम लोगों ने दो बारी ऐसा देख लिया है, तो वही डर हमारे माइंड में बैठ गया है। एक बार हमने महानगर में देखा, एक बार जो हमने वीडियो शेयर किया था उसमें देखा था, एक बार हमने महानगर लखनऊ में देखा था कि खड़ी कार में आग लग गई है। तो वही चीज़ मेरे माइंड में थी। पानी का इतना तगड़ा आवाज़, मतलब मैंने इतनी तेज़ आवाज़ कभी नहीं सुनी थी पानी की। तो हम दोनों डर गए, बट बाद में थोड़ा सा नॉर्मल हो गए जब देख लिए कि पीछे पानी है। सो इसी की हेल्प से मैं मेरी आईब्रोज़ को फील कर ले रही हूँ। ब्लश हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Makeup Revolution का ब्लश पैलेट। अब मैं इन दोनों शेड को मिक्स करके अच्छे से लगा ले रही हूँ, इससे काफ़ी प्यारा सा नेचुरल लुक मिलता है। ब्लश एंड हाइलाइटर दोनों का वर्क करता है। और ये जो Makeup Revolution का पैलेट है ना, मल्टीपर्पज़ वे में आप इसे यूज़ कर सकते हो, as a bronzer, as a eye shadow, as a blush, as a highlighter, काफ़ी तरीके से as a eye shadow. So if you guys want you can buy it.
मेरा makeup लॉन्ग स्टे करे इसके लिए मैं यूज़ करूँ Makeup Revolution का मैट फिनिश सेटिंग स्प्रे। इससे हमारा makeup काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहता है और ड्राई पैचेस वगैरह नहीं आते हैं, काफ़ी टाइम तक चलता है। सो makeup सेटिंग स्प्रे यूज़ करना ज़रूरी है गाइस। सो अगर आप लोग नहीं करते हैं तो आप लोग भी स्टार्ट कर दीजिए makeup सेटिंग स्प्रे यूज़ करना। अब मैं यहाँ पर वेट एंड वाइल्ड का जेल लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ और इसका सेट काफ़ी प्यारा है। जेल आईलाइनर है तो ईजिली ब्लेंड हो जाता है और इससे लाइन ड्रॉ करना काफ़ी आसान होता है। स्पीड आप देख लीजिए, <laughs> ओ my God, मतलब काफ़ी मुश्किल हो रही थी, बट ठीक है, कुछ नया करना था। सो मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। I think first time मैंने ही ऐसा कुछ किया हुआ है यूट्यूब पे। अगर मुझसे पहले किसी ने किया हो तो नहीं पता, बट आज तक मैंने किसी को नहीं देखा हुआ है। सो इसे ही मैं सबसे पहले एज अ आउटलाइन लगा रही हूँ, मतलब अपने लिप पे आउटलाइन बना रही हूँ। इसके बाद अपने लिप पे इसे ही फिल कर लूँगी। इससे हमारी लिपस्टिक लॉन्ग लास्टिंग होती है। अगर आप अपने लिप लाइनर से एक बार अपने लिप को फिल कर लेते हैं ना, फिर लिपस्टिक लगाते हैं, तो इससे आपकी लिपस्टिक काफ़ी लंबे टाइम तक टिकी रहती है। तो ये ट्रिप फॉलो कीजिएगा और मुझे बताइएगा ये टिप क्या मैं बोल रही हूँ, ये ट्रिक। तो ऐसे ही छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए ना मेरे चैनल Priya Deep को सब्सक्राइब कर ले और हाँ मेरे ब्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, Priya Deep ब्लॉग। तो इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। कोई वीडियो रिक्वेस्ट या सजेशन तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। सो इसके बाद मैं लिपस्टिक अप्लाई करूँगी जो कि है शुगर स्मज मी not की लिक्विड लिपस्टिक। हाँ, तो इसीलिए मैंने लगाया था लिप बाम, क्योंकि Sugar Smudge Me Not liquid lipstick थोड़ा सा लिप को ड्राई करती है। तो इस लिपस्टिक को लगाने से पहले मेक श्योर लिप बाम ज़रूर लगा लें। इस लिपस्टिक को लगा लेने के बाद आप बताइएगा कि आपको मेरा फाइनल लुक कैसा लगा, क्योंकि लास्ट में जो क्लिप मैंने ऐड की हुई है उसमें मैंने आप लोगों से बात नहीं की है, थोड़ा सा एंजॉय किया है मैंने सॉन्ग पे। सो वैसे तो कार में ना पूरे रास्ते सॉन्ग चलता रहा, मतलब पूरे वीडियो में सॉन्ग ही था, बट मैंने म्यूट कर दिया, नहीं तो कॉपीराइट आ जाता, इसीलिए मैंने लास्ट में थोड़ी सी क्लिप ऐड कर दी ताकि आप लोग भी देख लें। और हाँ, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें इस लुक के बारे में कि क्या ख्याल है आपका, अच्छा लगा कि नहीं, जो भी ख्याल हो बता दीजिएगा, मुझे बुरा नहीं लगेगा। सो आज के लिए बस इतना। Thank you so much for watching guys, love you all, bye bye, see you soon, bye bye.
Lamborghini चलाई जाने ओ, सन पे झूठा दे दा कल्ले कल्ले जाई जाने ओ, मोटर टाउन मारेगी।